नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हिमाचल प्रदेश के दर्रों से रिलेटेड काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। ओके, तकरीबन मैक्स सारे के सारे दर्रे इन क्वेश्चंस के अंदर आपके पास कवर हो जाएंगे। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट हम ऑफ ऑल हमारे पास आता है सांच दर्रा, काफ़ी फेमस दर्रा है और ये आपके पास चंबा ज़िले में स्थित है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है कांगड़ा भरमौर सीमा पर कौन सा दर्रा स्थित है? तो जो आपके पास कांगड़ा एंड भरमौर है यानी चंबा है, तो उनकी सीमा के ऊपर कौन सा दर्रा जो है आपके पास स्थित है? तो आपको पता होगा दर्रे एंड जो जोते हैं इनसे रिलेटेड काफ़ी टाइम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जो आपके पास इंद्रहर या इंद्राहर दर्रा है वो आपके पास कांगड़ा और भरमौर के बीच में जो है या उसकी सीमा के ऊपर जो है लगा हुआ है। ओके, एंड नेक्स्ट हमारे पास आता है चिनाब नदी किस दर्रे के पास से निकलती है? तो ये हमने आपको बताया भी था, बारालाचा पास जो है आपके पास लाहौल स्पीति में प्रेजेंट है और चिनाब नदी आपके पास बाहर से निकलती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है सांच दर्रा जो कि 4395 मीटर चीनी और छोबिया दर्रे जिसके दर्रा किस जिले में स्थित है? आपके पास जो सांच दर्रा, चीनी दर्रा एंड जो छोबिया दर्रा है, तो यहाँ से आपके पास तीन क्वेश्चन बन जाते हैं। तो आपके पास चंबा में कौन-कौन से दर्रे प्रेजेंट हैं? सांच दर्रा एंड चीनी दर्रा एंड छोबिया दर्रा जो आपके पास चंबा डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आते हैं किस दर्रे को चौराहे को मिलाने वाला दर्रा कहा जाता है? यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस भी हैं, तो जैसे जास्कर हो गया आपके पास, लद्दाख हो गया, स्पीति और लाहौल की सड़कें यहीं मिलती है। तो जो आपके पास ये, ये मेन फोर रोड्स हैं, इनकी जो सड़कें हैं वो यहीं पे आपके पास आकर मिलती है, जो जिसे हम कहते हैं चौराहे को मिलाने वाला दर्रा। इसी टाइप के क्वेश्चन टैट्स में आते हैं। आपको डायरेक्ट पूछा होगा किस दर्रे को चौराहे को मिलाने वाला दर्रा कहा जाता है, तो वो कौन सा दर्रा है आपके पास? बारालाचा दर्रे को आपके पास चौराहे को मिलाने वाला दर्रा कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है जालोरी दर्रा कहाँ पे स्थित है? तो जो जालोरी दर्रा है आपके पास वो सिराज कुल्लू में आपके पास प्रेजेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास कुगती दर्रा कहाँ पे प्रेजेंट है? तो कुगती दर्रा जो है आपके पास चंबा डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास कुंजुम दर्रा, तो कुंजुम दर्रा आपके पास लाहौल स्पीति या स्पीति में जो है प्रेजेंट है। रोहतांग दर्रा काफ़ी फेमस है, तो आपके पास पीर पंजाल रेंज में आता है। ओके, रोहतांग दर्रा कहाँ पे आता है आपके पास? पीर पंजाल रेंज में। और जो आपके पास रोहतांग दर्रा है वो कहाँ पे प्रेजेंट है आपके पास? वो आपके पास कुल्लू एंड लाहौल में प्रेजेंट है and three seven nine eight metre जो है आपके पास इसकी हाइट है। ओके, समुद्र तल से। क्वेश्चन यहाँ पे था आपके पास रोहतांग दर्रा किस पर्वत श्रृंखला के बीच में आता है? तो ये पीर पंजाल के बीच में आपके पास आता है एंड कुल्लू एंड लाहौल में ये प्रेजेंट है। कांगला क्या है आपके पास? तो कांगला जो है आपके पास क्या है? कांगला आपके पास एक दर्रा है। ओके, काफ़ी फेमस दर्रा है ये, तो ये आपके पास क्या है? दर्रा है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आता है जालोरी दर्रा किस जिले में स्थित है? तो जो आपके पास जालोरी दर्रा है वो आपके पास कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है। ओके, कहाँ पे प्रेजेंट है जालोरी? कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में ये आपके पास प्रेजेंट है एंड इसकी हाइट आपके पास three one three five metre है। ओके, एंड कांगला दर्रा कहाँ पे था आपके पास? कांगला दर्रा आपके पास लाहौल एंड लद्दाख के बीच में है। ओके, लाहौल एंड लद्दाख में ये आपके पास प्रेजेंट है कांगला दर्रा। himachal pradesh में चार दर्रों में से कौन सा सबसे ऊंचा है? तो सबसे ऊंचा दर्रा आपके पास कौन सा है? तो जो परांगला आपके पास दर्रा है वो सबसे ज़्यादा ऊंचा है, 5548 मीटर जो है समुद्र तल से इसकी हाइट है। ओके गाइज, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा दर्रा कौन सा है आपके पास? परांगला दर्रा। एंड नेक्स्ट हमारे पास मनाली और लेह को जोड़ने वाली सड़क himachal pradesh के किस दर्रे से होकर गुजरती है? तो मनाली एंड लेह को जोड़ने वाली सड़क आपके पास रोहतांग दर्रे से होकर गुजरती है। नेक्स्ट है हमारे पास तामशार दर्रा जिसकी हाइट 4572 मीटर है, वो किस जिले में आपके पास प्रेजेंट है? तो तामसार दर्रा आपके पास कांगड़ा जिले में प्रेजेंट है। रोहतांग का अर्थ क्या है आपके पास? ये काफ़ी टाइम क्वेश्चन टेट में आ चुका है। यहाँ पे क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था कि जो आपके पास लाशों का ढेर है किसे कहा जाता है? तो रोहतांग दर्रे को आपके पास लाशों का ढेर कहा जाता है या रोहतांग को आपके पास लाशों का ढेर जो है कहा जाता है। कुंजुम दर्रा कहाँ पे प्रेजेंट है? तो कुंजुम दर्रा आपके पास लाहौल स्पीति में प्रेजेंट है एंड इसकी हाइट आपके पास 4520 मीटर है एंड काफ़ी फेमस दर्रा है ये भी कुंजुम दर्रा जो कि लाहौल स्पीति में प्रेजेंट है। एंड दुलाची दर्रा कहाँ पे प्रेजेंट है? तो दुलाची दर्रा आपके पास कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है। नेक्स्ट आपके पास बारालाचा दर्रा आ रहा है, तो बारालाचा दर्रा काफ़ी फेमस है और ये आपके पास लाहौल स्पीति में प्रेजेंट है क्योंकि यहाँ से चिनाब रिवर आपके पास निकलती है। एंड लाहौल एंड स्पीति को जोड़ने वाला सबसे ऊंचा पहाड़ी दर्रा कौन सा है? तो वो है आपके पास कुंजुमला दर्रा।
एंड भीतरी सिराज को बाहरी सिराज से कौन सा दर्रा जोड़ता है? जो आपके पास भीतरी सिराज है उसको बाहरी सिराज से कौन सा दर्रा जोड़ता है आपके पास? जालोरी दर्रा, जो कि कुल्लू में प्रेजेंट है। नेक्स्ट हमारे पास आता है बड़ा भंगाल, वो कांगड़ा जिला के अन्य भागों के बीच तामसर पास स्थित है। तो वो आपके पास कहाँ पे प्रेजेंट है? तो यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने मिस्टेक कर दी है क्योंकि इन्होंने यहाँ पे इसका आंसर नहीं दिया है। सो गाइज यहाँ पे थोड़ी सी करेक्शन, ओके सो यहाँ पे जो आंसर है वो है आपके पास तामसर पास। ओके, यहाँ पे ये एकदम डार्क कलर में था बट यहाँ पे थोड़ा सा इसकी विजिबिलिटी लो हो गई। तो बड़ा भंगाल वो कांगड़ा जिले के अन्य भाग के बीच जो है तामसर पास जो है आपके पास वो स्थित है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास रोहतांग का प्राचीन नाम क्या है? तो रोहतांग का प्राचीन नाम हमारे पास भृगु तुंग है। समटाइम ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं। तो रोहतांग का प्राचीन नाम क्या है? भृगु तुंग। ओके, कौन सा दर्रा पांगी को चंबा से जोड़ता है? तो जो सांच दर्रा है आपके पास वो चंबा को पांगी से जोड़ता है। ओके, काफ़ी फेमस है सांच दर्रा, कहाँ पे प्रेजेंट है आपके पास? चंबा डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है हमारे पास कांगड़ा दर्रा, जो कि 5248 मीटर, बारालाचा आपके पास four thousand five hundred twelve metre and Parangla दर्रा एंड पीन पार्वती दर्रा की ऊंचाई स्थित है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे इनकी बताया गया है कि कौन सा दर्रा जो है कितनी हाइट के ऊपर जो है आपके पास प्रेजेंट है। ओके, तो इनकी हाइट जो है यहाँ पे आपको बताई गई है। नेक्स्ट है सांच दर्रे की ऊंचाई कितनी है आपके पास? तो वो आपके पास 4800 मीटर यानी 14,000 फुट की वो ऊंचाई पर स्थित है। कौन सा दर्रा लाहौल स्पीति को अन्य भागों से जोड़ता है? तो कौन से दर्रे? तो यहाँ पे रोहतांग, कुंजुम एंड बारालाचा, ये जो है आपके पास लाहौल स्पीति को अन्य भागों से जोड़ते हैं। बारालाचा का क्या अर्थ है आपके पास? बारालाचा पास काफ़ी फेमस है, तो बारालाचा का क्या नाम है आपके पास या अर्थ है? तो शिखर पर चौराहा। बारालाचा का क्या अर्थ है हमारे पास? शिखर पर चौराहा। ओके, दूसरा ऊंचा हिमाचल का दर्रा यानी दूसरे स्थान के ऊपर कौन सा है हमारे पास? वो है भीम कसुतड़ी दर्रा। ओके, जो कि कांगड़ा और चंबा में आपके पास प्रेजेंट है, काफ़ी फेमस है ये भी। ओके, तो इनको गाइस ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि ऐसी तरह के क्वेश्चन जो है आपसे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि कौन सा दर्रा कहाँ पे है एंड वो किसके लिए फेमस है। पहला पूछ लिया जाएगा, दूसरा पूछ लिया जाएगा। ओके, एंड पहला कौन था आपके पास? परांगला दर्रा। बेसिकली लाहौल स्पीति, चंबा, कुल्लू, इन्हीं या किन्नौर में आपके पास काफ़ी कम दर्रे आते हैं, बट स्पेशली इन एरिया में ही आपके पास जो चंबा हो गया, आपके पास कुल्लू हो गया या आपके पास लाहौल स्पीति हो गया, इन्हीं में मैक्सिमम दर्रे जो है आपके पास प्रेजेंट हैं। नेक्स्ट है हमारे पास हिमाचल का सबसे ऊंचा दर्रा परांगला लाहौल स्पीति में स्थित है। तो इन्होंने डायरेक्टली इसका आंसर बताया है। आपको इसकी हाइट भी पता होनी चाहिए। ओके, समटाइम कहीं पे आपको थोड़ी सी आगे पीछे हो जाती है, बट एक्चुअल हाइट आपके पास 5548 मीटर है। यहाँ पे इन्होंने थोड़ी सी गलत कर दी है। कांगड़ा और बड़ा भंगाल के बीच कौन सा दर्रा आता है? तो अभी हमने ये देखा था तामसर दर्रा जो है आपके पास यहाँ पे आता है। मंडी और कुल्लू के बीच में कौन सा दर्रा आता है? तो मंडी एंड कुल्लू के बीच में आपके पास दुलाची दर्रा आता है। लाहौल और भरमौर के मध्य कौन सा दर्रा है? तो लाहौल और भरमौर के मध्य आपके पास छोबिया दर्रा जो है वो प्रेजेंट है। एंड सिपकी दर्रा तिब्बत को किससे अलग करता है? तो सिपकी पास जो है आपके पास किन्नौर को अलग करता है तिब्बत से। ओके, एंड पादरी दर्रा कहाँ पे या किसको जोड़ता है? तो आपके पास चंबा और जम्मू को जोड़ता है आपके पास पादरी दर्रा। एंड बसोदन, सांच और जलसू चंबा के क्या हैं? तो ये आपके पास चंबा के दर्रे हैं। ओके गाइज, तो बेसिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एंड uh, अब जैसा कि आपको पता है टेट एंड TGT दोनों आ चुके हैं, तो ये क्वेश्चन उन सब के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो आप अब ऐसा नहीं कर सकते कि आप किसी भी क्वेश्चन को छोड़ दें, क्योंकि हर एक क्वेश्चन काफ़ी इम्पॉर्टेंट होता है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो अब आपको हर एक क्वेश्चन को एकदम डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, तभी आपके टेस्ट क्लियर होंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.